क्यों करा जाता है पूर्णिमा कब्रत पूर्णिमा कब्रत करने का कारण क्या है बताईए आप इतने सालों से कर रही हो कई माता हैं कर रही होंगी पूर्णिमा कब्रत एक समय फलार करती है एक समय भोजन करती है भोजन में खीर का होना जरूरी होता है ह rozp कि बया रहे हैं और अधू एब चेत्र के महिने की जो पूर्णिमा ऊति है चेत्री पूर्णिमा पहली हमानी जाती है इसलिए चेत्री पूर्णिमा को सिद्ध करने मनोरथी हमा करते है इसलिए पूर्णीमा कबरत कहां से उठाया जाता है चेत्र के महिने की पूर्णीमा से पूर्णीमा कबरत उठाया जाता है कि मैं महिने की पूर्णीमा करूंगी तो चेत्र पूर्णीमा से उसको उठा लिया जा पर उसका एक्रियम रहता है, आप फलार करें अपनी जगा पर एक समय भोजन कर रहे हैं वो अपनी जगा, पर भोजन के साथ में, मिठे के साथ थोड़ा दूढ की समगरी होना ज़रूरी होती है, और क्यों करते हैं पुर्णिमा कबर किसलिए किया जाता है, क्यों करा जाता ह उसका व्यक्ष्यान वर्णन शिव महापुरान के अंतरकत इसकंद पुरान में लिखा गया इसकंद पुरान में वर्णन किया है श्रिवेद व्याज जी महाराज ने कहा ये पूर्णिमा का वर्ति इसलिए किया जाता है कि व्यक्ति का जब मन गलत ब्रह्म में जाने लगता है मन जब गलत जगा पर जाने लगता है तो यह मन को गलत जगा पर ले जाने वाला कौन होता है तो कहा यह चंद्र होता है व्यक्ति की राशी के अंतरगत व्यक्ति की पत्रिका के अंतरगत व्यक्ति की ग्रहदशा के अंतरगत जब चंद्र बे क मातने कथी हैं गुर्जी हमारे बेटे को आशिरवात जीर बहुत गलत संगत में जा रहा है मतलब में समझ जना की चंद्रगरबद जा रहे ह्चय है बेटी अगर गलत मारंगपर जा रही है चंद्रगरबद को राकर्शिनी चंद्रगरबड हो रहा है उसका चंद्र कहीं जा रहा है कोई पुरुष कोई लड़का कोई गलत मारगा पर जा रहा है चंद्रगरबड गर में जो कलेश उत्पन होता है घर में जो विवाद उत्पन होता है उस विवाद को रोकाने के लिए केवल चंद्र की ही इसलिए तो कर निमाऑगर की नारियां हमरीच कि पर्तेख कंप कि कथा यहित लोग आस्थैनल पर क्यों जितनी लोग ऊस्ट हैं उन्हें कभी ऑग्षर करता कर रहें को नो तोसमें लिखा पुरान के अंतरगत जो सत्तनरण की कथा करवाने लगा और ये योनी को प्राप्त हुआ इस योनी से चूटा इस योनी में गया। यख़ el adviserOS शौशुऑ in the कि कई पुर्णी इंवा को सत्तनरण की कथा करने का बोला है। पुर्णी मद्वकु सत्तनरण की कर्णा का क्यों बुला ? बैसे đầu रोज करव अचनर कराओ प्रती दिन करव मना नहीं है आप क्या कोई विशेश फंक्चान है आप सत्रान जी की कता करवा पर पूर्णीमा सक्रांती को सक्रांती को पूर्णीमा को सत्रान की कता का इस्मन क्यों करवाया गया क्योंकि पूर्णीमा के दिन अगर ये भगवान का ब्रत रख लेगी, पूर्णीमा के दिन अगर ये खीर का परशाथ बना लेगी, तोड़ा सा दूद की कोई सामगरी बना लेगी और भगवान को भोग लगा देगी, बले सत्रान भगवान के भाव से बनाए, बले सत्रान ज है वो शान्ती में बदल जाएगी इसलिए कई घरों में आज भी सत्तनना भगवान की पूजन हर कुनि मा को करती है माता किताब लेकर बिढ़ जाती है तुरंट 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 उसने तुरंट तुरंट उसने तुरंट जली अलिए कलाश रखा कलाश नीवी रखे तो रूजना लग गया मत्व पूर्णि मा को करना उसको करने सक्या होता है शांती रहती है कि संबंध रहा है कि प्रते कम फूर्णि मा को यहां को तो फिक को बुद्द की सामागरी तयार होती हो खीर परसाद तयार हो उसके घर में कभी कलेश नहीं हो सकता चाह साजबव एक दूसरे के सामने हो का है ना वो सांप और नेवले की लड़ाई क्यों ना फिर भी संती हो जाती है पर प्रते एक महीने की पूर्णीमा उना ची यह नहीं कि त आद चूर मात बन रहा है डालबाटी तो बन रहे है है चूर में एक साथ में लड्डू बन रहे है तो काई को खीर बना रह到底 तो तुमने अब अब वो खीर पर साथ महापुरान की कथा कहती है महाराज कुन्नी मा का जो चंद्र है वो विशाल का है और चंद्र की पून का में हमारी अभिलाशा हैं भी पूनो आप आस्था चैनल के माध्याम से जितनी लोग कथा सुन रहा हैं फेस्बुक यूड़ूब पर जितने कथा सुन रहा हैं और कुबरिश्वर धाम में जितने कथा सुन रहा है आप में से कितने लोग हैं जो पूनिमा का ब्रत करते हैं जो माताय करती हैं जरहाथ उताइए पूनिमा का ब्रत जो करते हैं करते होना आपको करता अब पूर्मिमा के ब्रत में। आपने कई बार किताब पढ़ी होगी फूर्णिमा की यह आपने ब्रत किया होगा यह अप्शुर्मिमा का व्रत आप धारण करे होगे तो उसमें पूझन कौन से भगवान के हो 번 यह दिम्गेर में किस वागवान की पूजन कोई तो तब फूर्णुमा के व्रतमें केले के खंब लगा कर पूर्णुमा का जो नंतरब होता है पूर्णुमा की जो mother ishores उस पूजन में संकर और भारवती की Kabinth शिव और नारायन की पूजन करी जता है शंकर और पारवती का इस्मरान किसकी पूजन होती है शिव पारवती की क्यों करा जाता है पुर्णिमा के बलत में क्योंकि शिव और माता पार्वती ही केवल एक ऐसे हैं जिनोंने अपून लच्छनी को भी पून बना दिया था किसको पून बनाया है लच्छनी शरत पूनी मा के दिल अगर आप शंकर भगवान को एक लोटा पानी अगर शिव को समर्पित कर रहे हो सवेत पुष्प को रख कर शंकर जी के उपर सफेद फूल को चड़ा कर अगर एक लोटा जलवी एक पात्र जलवी शंकर को समर्पित कर रहे हो तो ये लच्छनी के लिए ही तो कर रहे हो और कौन सी लच्मी पूर्ण लच्मी पूर्ण लच्मी आपको पहले भी तथा में कहा एक बार बगवान विश्णू के सामने लच्मी महिया ने बहुत तेज स्वर में कह दिया था नारेन, दुनिया के लोग आपका नाम जबते हैं, दुनिया के लोग नारेन नारेन करते हैं, दुनिया के लोग आपका भजन करते हैं, पर सत्य माइने में कहूं न, तो मेरे बिना दुनिया के लोगों की नहीं चल सकती, मेरे बिना दुनिया नहीं चल सकती, संसार मेरे बिना विज्टक नहीं चल सकती लगवान विश्टू ने एक दिन लचमि को अहंकार आ गया ऑहंकार के संबोधन जम्रात विभान लगी तो अहंकार के सम्मोर मत भावन विश्टू को तेरी पूर्ण न toda कहा हो हुडए कि यहाँ अच्मी की आंक से अशु बहुने लगे आज साइने मुझे MON कहा तो मुझे इतों खूरत ऑप मुझे कन करे यो आपको यह ज्रीय वहरा हूं सरस्वती ने पूछा क्या बात है लचमी क्यों रो रही हो लचमी जी ने कहा क्या बता हूं सक्ये मेरे पती ने आज मुझे अपूर्ण कर दिया तो क्यों मेरे साथ और सुरसती महिया माता लछमी जी लेकर सीधे पहुज गहीं माता पार्वती ने लच्छमी जी को देखा और स्वर्सती को देखा तो पूछा कि बात क्या हो गया इसा क्या हुआ क्या है इसा जो तुम दोनों आज मेरे पास में आई क्या हुआ भार्वती जी कुछ बोलतीं सिव जी का ध्यान माता स हथी कि योडसी है और भ्यवन संकर जान आज भगवान नरैंड ने लच्छमी जी वापून कहा है अब देख़ें माता पार्वती क्या इसको पून बनाने के लिए करेगी क्या हुए क्या हुआ तो क्या सोचना उसके लिए इसको मैं अभी पूर्ण बना देती माता जगजन ने पारवती ने गोधी में विराजमान गणे जी को उठाया और उठाकर लच्वी जी की दौध है ले लच्वी आज से तो पूर्ण होगे लच्वी आज से तो पूर्ण गोधी में जब तक संतान नहीं है तो नारी को लोग अपूर्ण समझते हैं पर माता पारवती जी ने संपूर्ण भ्रमांड में एक सिद्धता प्रदान कर दी कि अपने गोधी के लाल को अपने गोधी के पुत्र को माता ने नक्हीं कि गोधे में देख다 लच्वी को पून करना तो दिल और यही श्रत पूनने अ को यही श्रत पूनने हे का दिल उ जो पूनने है रिखावती तो लॉन तो रल अम्रत ही नहीं बरस्ता शरत पुर्णिमा के दिन लच्मी भी बरस्ता लच्मी पुर्णिमा के कित्ते बरत होते हैं पुर्णिमा के नारियों को इस्तनियों को अखंड सोभागे के लिए जो नारी वेधब्य नहीं होना चाहती है उस नारी को पुर्णिमा के कितने व्रत्तर ना चाहिए अब अवान घ्र्णिमा के व्रत्तर नहीं हो अब बगवान कृष्णने माता यशोदा को द्वापर में बटाया है कि कोणिमा के 32 व्रत होगे कितने व्रत पितने व्रत होते हैं अब आपको किसी ने बता दिया होगा कि 8 कर लो, 7 कर लो, 6 कर लो, 12 कर लो, इसलिए आपने बोला कि 12 कर लीजिए, 32 कर लीजिए, और यहां तो दौापर की कता भी करती है, ये शुदा जी ने एक बर बगवान कृष्ण को रोक करता दिया, ए कनिया रुको, कनिया बोले, बोलो है, जिस समय पर, राधा, रानी, कुरुचेत्र में, नंद बाबा और येश्वदा जी को लेकर, कुरुचेत्र के कुण्ड में, ब्रum सरोवर में, इसनान कराने के लिए कर जाती है, गर्षण का समय पर, और जब भगवान कृष्ण उस कुर्चेत्र के उस सरोवर में स्नान करने आते हैं तब यश्वदा जी ने अपने लाला से पृष्ण किया कुछाए कि नारी वेधव्य हो करना मरे उसका पती कोई रोग से गरसीत ना हो उसका पुत्र